आज की कहानी का शीर्षक है, माँ का दिल। एक लड़का एक लड़की से बहुत प्यार करता था। एक दिन लड़की ने उस लड़के से पूछा कि क्या वह उसे बहुत चाहता है? लड़के ने कहा, अपनी जान से भी ज़्यादा। तो ठीक है, मैं उम्र भर तुम्हारा साथ निभाऊँगी, लेकिन मेरी एक शर्त है, तुम्हें वो पूरी करनी होगी। लड़के ने पूछा, क्या शर्त है तुम्हारी? लड़की ने कहा, मुझे तुम्हारी माँ का दिल चाहिए। तुम अपनी माँ का दिल लाकर दो तो मैं तुम्हारा साथ निभाऊँगी। ये कैसी शर्त है तुम्हारी? माँ का दिल, तुम होश में तो हो। मेरे लिए ला सकते हो तो बताओ, नहीं तो कोई बात नहीं, पर मेरी शर्त यही है। लड़की अपनी शर्त पर अड़ी थी। लड़के ने माँ की ममता को भूलकर लड़की को माँ के दिल के लिए हाँ कर दी और चल दिया अपनी माँ का दिल लेने के लिए। रास्ते में अपने पैदा होने से लेकर अब तक की सारी बातें याद आ रही थीं उसे कि बचपन में माँ कैसे उसे अपने कलेजे से लगाकर रखती थी, खाना खिलाती, अपने पास सुलाती, उसकी हर जिद को पूरा करती, अपनी जान निछावर करती, उसकी गलती होने पर भी उसे ही मनाने आ जाती। यह सब सोचते सोचते उसके कदम भारी होने लगे। बचपन में ही उसके पिता की मृत्यु के बाद उसे कितनी मुश्किलों से पाला और अभी भी जब तक वो घर नहीं आता तब तक माँ खाना नहीं खाती। बचपन से लेकर अब तक भी माँ उसकी राह देखती रहती है। उसके बीमार होने पर भी सारी सारी रात जागकर काटती। धीरे धीरे वो घर की तरफ बढ़ रहा था। सोचते हुए ना जाने कब वो घर के सामने पहुंच गया। माँ ने दरवाज़ा खोला और बोली, कहाँ रह गया था? मेरे मन में अच्छे विचार नहीं आ रहे थे, ज़्यादा देर ना करा कर। फिर माँ बोली, आज तो कुछ परेशान सा लग रहा है, क्या बात है? आज मुझे उसने बुलाया था जिसे मैं पसंद करता हूँ। उसने हाँ तो कर दी, लेकिन एक शर्त के साथ। लड़का बोला, क्या शर्त रखी है उसने? माँ ने पूछा। तुम्हारा दिल मांगा है उसने, लड़के ने कहा। मैंने तो अपनी ज़िंदगी जी ली, तुझे पाल पोस कर इतना बड़ा कर दिया, मैं आज मरी तो कल दूसरा दिन। उसे मेरा दिल चाहिए ना तो दे आ, लेकिन पहले तू खाना खा ले, तूने सुबह से कुछ नहीं खाया होगा। कुछ देर बाद लड़के ने माँ का दिल लिया और लड़की के पास चल दिया। रास्ते में चलते चलते उसे ठोकर लगी और वो गिर पड़ा और दिल उसके हाथ से छूट गया। उस दिल से माँ की आवाज़ आई, बेटा तुझे चोट तो नहीं लगी? लड़के ने दिल उठाया और आगे चल दिया। और जब वो लड़की के पास दिल लेकर पहुंचा और अपनी माँ का दिल उसे दिया तो लड़की ने कहा, जिस माँ ने तुझे पैदा किया, पाला, इतना बड़ा किया, जब तू उसका नहीं हुआ तो तू मेरा क्या, किसी का भी क्या होगा? तू तो बेटे के नाम पर कलंक है। यह कहकर लड़की चली गई और लड़का ठगा सा खड़ा रह गया, जिसका सब कुछ लुट चुका था। आशा करता हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। धन्यवाद।